flipkart ने मोबाइल फ़ोन के ऑर्डर लेने शुरू किए। अभी मैं बात करूंगा flipkart के बारे में पूरी जानकारी, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं नवीन कुमार और आप देख रहे हैं Wifi Dost चैनल। flipkart ने भारत में स्मार्टफोन की सेल शुरू से फिर से शुरू कर दी है। पीएम मोदी द्वारा 25 मार्च से लॉकडाउन की घोषणा के बाद से ई कॉमर्स दिग्गज केवल अवकाश सामान बेचने तक सीमित हो गए थे। हालांकि भारत सरकार ने हाल ही में भारत में ऑनलाइन स्मार्टफोन बेचने की मंजूरी दे दी है और flipkart ने ऑर्डर लेने के लिए अपने पोर्टल पर मोबाइल फ़ोन की कैटेगरी पोल खोल दी है। कंपनी का कहना है कि मोबाइल कैटेगरी पश्चिम बंगाल और कर्नाटक को छोड़कर पूरे भारत में खुली है। flipkart की मोबाइल कैटेगरी में Realme six, Realme six Pro, Motorola R A Z R, Poco X two, I Q three समेत कई अन्य स्मार्टफोन लिस्ट किए गए हैं। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के अपने ऐप पर एक नया बैनर लाया है जो इस बात की पुष्टि करता है कि कंपनी अब स्मार्टफोन के ऑर्डर ले रही है। हालांकि भले ही flipkart ने ऑर्डर लेने शुरू कर दिए, लेकिन सरकार के निर्देशों के अनुसार इसकी डिलीवरी 20 अप्रैल से शुरू होगी। बता दें कि flipkart अपने प्लेटफॉर्म पर खरीदारों को फुल मोबाइल प्रोटेक्शन, बिना ब्याज की किस्त और बाय बैक गारंटी जैसे ऑफर्स की पेशकश भी कर रही है। ओप्पो, वीवो, सैमसंग, एप्पल और शाओमी के फ़ोन ऑनलाइन लिस्ट कर दिए गए हैं और flipkart ऐप और वेबसाइट दोनों में मोबाइल खरीदने के लिए विकल्प खोले जा चुके हैं। flipkart का कहना है कि पश्चिम बंगाल और कर्नाटक के अलावा सभी राज्यों में यूजर्स को मोबाइल कैटेगरी दिखाई देगी। बता दें कि इस खबर के लिखने तक amazon इंडिया ने ऑर्डर करने के लिए अपनी मोबाइल कैटेगरी नहीं खोली थी। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने हाल ही में तीन मई तक बढ़ाए गए लॉकडाउन के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए थे। इन दिशा निर्देशों में मोबाइल फ़ोन, टीवी, फ्रिज, लैपटॉप और स्टेशनरी आइटम को amazon, flipkart और स्नैपडील जैसे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के जरिए 20 अप्रैल से बेचने की अनुमति दी गई है। हालांकि इन ई कॉमर्स कंपनियों की डिलीवरी वैन को पहले सड़कों पर चलने के लिए अधिकारियों से अनुमति लेनी होगी। जी हाँ गाइस, आप लोग मोबाइल फ़ोन का ऑर्डर कर सकते हैं। जी हाँ, लेकिन यह आपको डिलीवरी 20 अप्रैल के बाद ही होगा। वो भी डिलीवरी करने के लिए डिलीवरी वैन को पहले सड़कों पर चलने के लिए अधिकारियों से अनुमति लेनी होगी। अगर अधिकारियों से अनुमति मिल जाती है तो आपके पास 20 अप्रैल के बाद आपके घर पे मोबाइल फ़ोन पहुंच जाएगा। तो अगर अभी आप लोगों को ख़रीदना है तो अभी आप लोग मोबाइल फ़ोन flipkart के ज़रिए ऑर्डर कर सकते हैं। तो बस इतना ही जानकारी था। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करें और सबसे पहले अगर अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल नोटिफिकेशन जरूर दबा दीजिए और comment करके जरूर बताएं कि आपने कौन फ़ोन का ऑर्डर किया है। तो जय हिंद, वंदे मातरम।